हेलो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Sonam (CLOCK) Ltd, जिसे Sonam (CLOCK) के नाम से भी जाना जाता है। सबसे पहली बात, ये एक, अ, COMMENT था हमारे किसी व्यूअर्स का जो कि want to know about the stock, कि एक स्टॉक कैसा है। तो हमने सोचा कि इससे रिलेटेड शायद वीडियो बनानी चाहिए, बताना चाहिए कि एग्जैक्टली है क्या। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे, ठीक है। उससे पहले आपसे बताना चाहता हूँ कि ये स्टॉक्स मेरे पास नहीं है, ठीक है ना। और आज के बाद जितने भी अगर कोई स्टॉक्स मेरे पास होगा तो I will personally inform in the message in the video कि हाँ ये स्टॉक्स मेरे पास है या नहीं है। तो ये स्टॉक्स मेरे पास नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा मैं बस केवल वीडियो पर्पज से, बताने के पर्पज से यहाँ पर बता रहा हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे। उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को subscribe, I Am Smallcap Investor को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिए। चीज़ों को सीखिए, जब चीज़ों को सीखेंगे तो चीज़ें आसान लगेगी आपको। तो आप क्या कर सकते हैं सीखने के लिए, वीडियोज़ है, इतनी सारी वीडियोस बना रखी है, लगभग 1.8 के वीडियोस है। देखेंगे धीरे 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 आइडिया लगेगा। It will, it would be a time taking, है ना, टाइम टेकिंग प्रोसेस हो सकता है, पर सीखने को मिलेगा। दूसरी बात, अगर किसी को, आ, बेहतरीन तरीके से सीखना है और ज़्यादा टाइम भी इन्वेस्ट नहीं करना, फिर सीधा, अ, टाइम यहाँ पर एक्सपीरियंस में इन्वेस्ट करना है, तो क्या कर सकता है यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर आपके पास है। Basics to advance technical research, fundamental risk management, risk reward ratio, कब SHARE को लेना है, कब SHARE को बेचना है, क्यों SHARE को लेना है, क्यों SHARE को बेचना है, कौन से SHARE को लेना है, कौन से SHARE को बेचना है, ये क्यों, क्या, कैसे, किस लिए के जो जवाब है ना, आपको इस कोर्स में यहाँ पर पूरा मिलता हुआ नजर आएगा। बीस हजार रुपये का कोर्स है, एक बार कोर्स को किया, कहीं देखने की जरूरत नहीं है, सीधे छह महीने से एक साल का उसके बाद एक्सपीरियंस जो पढ़ाया है उसके बेसिस पे चीज़ों को यहाँ पर आपको देखना है अपने उस अंदाज से, और फिर आपको पता चलेगा कि हाँ जो हमने पढ़ाया है वो उसी तरीके से हो रहा है। तो इस चीज़ को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। एज वेल एज अगर किसी को साथ में काम करना है, ठीक है ना, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, वीडियोस को में आगे बढ़ते हैं और हम यहाँ पर देखते हैं। Sonam (CLOCK) Ltd की बात करते हैं तो 2001 में यहाँ पर इनकॉर्पोरेट हुई थी। Sonam (CLOCK) Ltd does manufacturing and trading of horological item, clock, clock movement and relative items. इसके अलावा हम यहाँ पर बात करें यहाँ पर कंपनी की, तो बिजनेस ओवरव्यूज में यहाँ पर आप देख लीजिए कि ये जो certified company offering a wide range of table and the wall clock, तो ये वॉल क्लॉक और टेबल, अ, क्लॉक्स होती हैं, ओके, उससे रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है, बनाती हुई नजर आती है। अक्रॉस जो बजट में आए as well as mid level and the premium style की भी हर तरीके के लगभग fourteen hundred plus various type of wall clock as well as clock movement and LED digital clock से रिलेटेड प्रोडक्ट्स बनाती है, जो कि इनके 25 कंट्री में, 25 प्लस कंट्री में 150 प्लस इनके डिस्ट्रीब्यूटर, 35,000 रिटेलिंग, रिटेलर्स यहाँ पर है। इसके बाद company offer customise corporate clock in bulk quantities for corporate gifting purpose, तो गिफ्टिंग पर्पस से भी यहाँ पर जैसे दिवाली आ रही है, ठीक है ना, तो it could be a reason कि ऐसे स्टॉक्स यहाँ पर भागते हुए नजर आए।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लॉक से रिलेटेड सारा का सारा है, ठीक है, एक्सपोर्ट करती हुई नजर आती है अलग अलग कंट्रीज में। एज वेल एज रिवेन्यू की बात करें, सेल्स ऑफ प्रोडक्ट से 99% and operating revenue and other income से 1% की यहाँ पर आ, होता हुआ नजर आता है इनका रिवेन्यूज। तो यहाँ पर आप इनके प्रोडक्ट्स देख सकते हैं, ठीक है, अलार्म टाइम और अलग अलग तरीके के क्लॉक्स ये यहाँ पर आ, आ, बनाते हुए नजर आते हैं, गिफ्टिंग के पर्पज से देते हुए नजर आते हैं, ठीक है। और दिवाली आ रही है तो दिवाली के टाइम पे शायद ऐसे प्रोडक्ट्स यहाँ पर ज़्यादा सेल आउट होता हुआ नजर आते हैं, क्योंकि लोग एक दूसरे को गिफ्ट भी देते हुए नजर आते हैं। तो आप इस, इस स्टॉक्स की तरफ इस टाइम यहाँ पर देख सकते हैं। दूसरी बात हम बात करें, सबसे पहले बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। यहाँ पर देखें मार्केट कैप तो एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, तो छोटी कंपनी है। और जब मैं 101 करोड़ या ऐसे MICROCAP SHARE की बात करूं तो एक दिमाग में एक चीज को लाइएगा कि छोटी कंपनी है, ठीक है ना, कोई भी इसे ऑपरेट कर सकता है। एज वेल एज शेयर यहाँ पर जब भागेगा तो शायद मल्टी बैगर रिटर्न दे जाए, बट अगर गिरा तो उसी तरीके से गिरता हुआ नजर आएगा। 70, 80, 90% तक के पैसे आपके निकलते हुए नजर आ सकते हैं। पी की बात करें 44 का, इंडस्ट्री का पी 45 पैक का है, तो अभी भी सस्ता नजर आता है। तो फिर भी पी के बेस पे चीजें यहाँ पर नहीं ली जाती। इस चीज को मैं हमेशा हमेशा अपनी वीडियोस में बताता हूँ कि पी जस्ट अ नंबर, ठीक है ना, इसके बेसिस पे जो काम करता है वो कभी सक्सेस नहीं होता। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो कुछ खास नहीं है, 49% का डेट है। और प्लेजिंग की बात करें 4.54% की प्लेजिंग है, इसे ही आप इग्नोर कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज नहीं है। यहाँ पर हम देखें सेवेंटी फाइव रुपीज का शेयर का प्राइस चल रहा है, डिविडेंड कुछ है नहीं, दस रुपए की फेस वैल्यू भी है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो देखिए 2018 में शेयर अठारह रुपए पे आया था, तो अभी तक आप देखोगे तो अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर देता हुआ नजर आया है और अपसाइड ही चलता हुआ नजर आया। तो ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि शेयर यहाँ पर शायद ठीक ठाक होता हुआ नजर आ सकता है। बात करें और चीजों की तो थोड़े से इसके फंड यहाँ पर देख लेते हैं इसके बैलेंस शीट की तरफ, तो आपको पता चलेगा कंपनी की सेल्स लगातार अच्छी खासी यहाँ तक बढ़ी थी, फिर उसके बाद एक रेंज में आती हुई दिखाई दी और अभी क्या है कि कंपेयर करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो सेल्स कम होती हुई नजर आ रही है। तो 17.36% करोड़ की यहाँ पर सेल्स है। एज वेल एज यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, ऑपरेटिंग प्रॉफिट AVERAGE ही रहता है इनका, कुछ खास नहीं है। एज वेल एज हम बात करें नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट भी 75 लाख के आसपास का ही नेट प्रॉफिट यहाँ पर है। और यहाँ पर देखें कंपनी का तो आपको पता चलेगा मार्जिन, मार्जिन भी लगभग 12% के आसपास, तो मार्जिन कंपनी का थोड़ा सा अच्छा आता हुआ दिखाई दे रहा है ईयरली और क्वार्टरली बेसिस पे। और यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस 2011 से तो धीरे-धीरे करके यहाँ पर बढ़ रहा है। तो ऐसी छोटी कंपनी अगर आप धीरे-धीरे करके इस मुकाम पे आ रही है तो इसे मैं थोड़ा बहुत अच्छा कह सकता हूँ। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि कंपनी स्टार्टिंग में कुछ घाटा कर रही थी और धीरे धीरे करके यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट में हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पे पहुंची है। ओके, यहाँ पर आप देखोगे पिछले दो बार से हाईएस्ट एवर कंपनी का नेट प्रॉफिट भी आ रहा है। एज वेल एज यहाँ पर रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, साथ में बोरोइंग भी बढ़ती हुई नजर आ रही है, बट कंपेयर करोगे पिछले एक दो साल से तो बोरोइंग थोड़ी सी कम हुई है। ठीक है, वर्किंग प्रोग्रेस में अभी यहाँ पर कोई पैसा नहीं लगा है। कैश की बात करें तो कैश में यहाँ पर पाँच लाख के आसपास से ज़्यादा यहाँ पर कैश में है। पॉजिटिव कैश फ्लोज है, तो ये पॉजिटिव चीज़ है किसी भी पर्टिकुलर SHARE के लिए। ओके, शेयर होल्डिंग पैटर्न दे नहीं रखा, तो आप एक काम करिएगा, ये SHARE बीएसई की साइट पे आई थिंक है, या तो मनी कंट्रोल या फिर एनएसई की साइट पर जाके एक बार इनके यहाँ पर देख लीजिएगा कि शेयर होल्डिंग पैटर्न किस तरीके से यहाँ पर दिखाई देता है। तो यहाँ पर आप देखोगे बाइंग सेलिंग चलती रहती है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कभी बाइंग हो रहा है, किसी में सेल हो रहा है, तो ये ट्रेड होता रहता है। अब बात करें एनएसई का स्टॉक है सबसे पहली बात, और छोटा स्टॉक है तो थोड़ा सा रिस्क है SHARE में, इस चीज़ को मैं हमेशा बार बार कह रहा हूँ, तो आप चीज़ों को ध्यान से देखिएगा। SHARE की बात करें, SHARE ऑलरेडी यहाँ पर मल्टी बैगर या फिर कहीं अच्छे से रिटर्न यहाँ पर दे चुका है, ठीक है ना। SHARE में अब मुझे क्या नजर आता है वो मैं आप चार्ट से रिलेटेड बातें करूंगा, ठीक है। यहाँ पर मैं अब टेक्निकल थोड़ी सी बातें करूंगा, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिए और इन नंबरों को नोट करके आप यहाँ पर कोर्स कर सकते हैं, सीख सकते हैं। सीखेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। हम बात करें यहाँ पर चीज़ों की, तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर क्या नजर आता है, मुझे नजर आता है यहाँ पर एक सपोर्ट। अगर किसी को SHARE SELL करना है, ठीक है ना, मैं कुछ लेवल्स दे रहा हूँ बाइंग, ठीक है ना, ये एजुकेशन पर्पज से है, इस चीज़ को याद रखिएगा कि मेरे कहने पर या किसी के कहने पर यहाँ पर कभी भी बाई करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप देखें तो आप एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अगर आप अभी भी बाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप एक स्टॉप लॉस लेके चलिए, और वो स्टॉप लॉस क्या है, सेवेंटी फोर रुपीज़। तो यहाँ पर क्या है, केवल और केवल डेढ़ रुपये के, डेढ़ एक रुपये पचास चालीस पैसे के आसपास का यहाँ पर क्या है आपका रिस्क है, ठीक है। और अगर चीज़ें यहाँ पर गिरती है तो हो सकता है कि ये शायद सत्तर रुपये पे आए। अगर यहाँ पर गिरता है, अभी देख लीजिए, अगर मार्केट में अभी थोड़ी सी नेगेटिविटी मुझे दिखाई देती है, तो अगर यहाँ पर गिरता है तो सेवेंटी रुपीज़ तक आ सकता है, और सेवेंटी रुपीज़ तक आने पर ये दोबारा मूवमेंट करना शुरू करता है, तो आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस फिर लगा लीजिएगा एक से दो रुपये का, और फिर इसे ऊपर की तरफ ट्रेड करिएगा। असली तेजी कब होगी? असली तेजी होगी जब ये SHARE यहाँ से निकल जाएगा। कब होगी ये तेजी? ये तेजी होगी जब इसके यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स आ जाएंगे। अगर रिजल्ट कंपनी के यहाँ पर थोड़ा सा बेटर आ जाता है, ठीक है, तो उस टाइम पे यहाँ पर SHARE के ऊपर जाने के चांसेस हो जाएंगे। अदरवाइज यहाँ पर मुझे क्या नजर आता है कि अगर थोड़े से भी रिजल्ट फीके आए, जो कि यहाँ पर हो सकता है कि फीके आते हुए नजर आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी सेल्स घटती हुई नजर आ रही है। This is not the good thing, ठीक है। बट यहाँ पर दिवाली का सीजन भी है, तो शायद त्योहारों की वजह से यहाँ पर इस बार चौंका भी सकता है, और अगर ऐसा चौंका देता है तो ये चीज़ें धीरे से निकल जाएगी, और जब धीरे से निकलेगी तो कितने टारगेट हो सकते हैं, तो टारगेट का हम अगर बात करें तो यहाँ पर SHARE यहाँ पर आपका परफॉर्म करके दिखा सकता है, ठीक है, कितना यहाँ पर परफॉर्म करके दिखा सकता है, तो उससे रिलेटेड भी एक बार हम देख लेते हैं।
ठीक है, तो आपको पता चलेगा कि ये शेयर्स का ज़्यादा नहीं, लगभग लगभग एक सौ दस रुपये के आसपास का यहाँ पर टारगेट निकल के आ सकता है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को आपको क्या करना है, सीखना है, सीख के यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अभी यहाँ पर एज सच यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ें अच्छी नजर आती है, वॉल्यूम्स भी थोड़े बहुत दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, दोनों तरफ दिखाई दे रहे हैं, नेगेटिव साइड पे भी दिखाई दे रहे हैं, पॉजिटिव साइड पे भी दिखाई दे रहे हैं, बट आपको चीज़ों को ध्यान देना है। ऐसे छोटे SHARE की बात करूँ तो ऐसे छोटे SHARE में जहाँ पर अर्निंग का यहाँ पर कुछ भरोसा नहीं है, तो एक बार अर्निंग देखने के बाद ही यहाँ पर एंट्री की जाए। दूसरी बात, ऐसे छोटे SHARE फंसा सकते हैं तो स्टॉप लॉस को बिल्कुल लगाना है, अदरवाइज आप ऊपर के लेवल पे फंस सकते हो, फिर ये भाव ऐसे SHARE कभी दोबारा लाए या ना लाए, नोबडी नोज। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, COMMENT करिएगा, SHARE करिएगा, चैनल को SBSCRIBE करिएगा, कोई क्वेरीज है तो COMMENT करिएगा, और जितना हो सके सीखने की कोशिश करें, है ना, और हमारे से आप कांटेक्ट भी कर सकते हो। Thank you so much, God bless.